हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali आपके अपने YouTube channel Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जो आज का टॉपिक है ये calculating area of a plot. ऐसे प्लॉट का area हमने निकालना है जो समकोण ना हो, मतलब जिसके जो एंगल है वो अलग अलग हों। जैसे ये है, इसकी एक एक भुजा तीस है, एक चालीस है, एक बयालीस है, एक चौतालीस है। इसका मतलब ये डिफरेंट एंगल्स में है। तो डिफरेंट एंगल्स में यदि हमने इसका area कैलकुलेट करना है, प्रॉपर तरीके से करना है, वो कैसे करना है। पहले तो हम जो सिंपल मेथड है वो लेते हैं। इसका सिंपल मेथड में हमने क्या करते हैं, जो आमने सामने वाली बाही जो ले लेते हैं, इन दोनों का टोटल किया तीस plus forty two divided by two, ये हमारा बन गया तकरीबन तकरीबन छत्तीस, ये आ गया नीचे छत्तीस आ गया। और दूसरा जो है चालीस चौतालीस प्लस चालीस, इसका आ गया तकरीबन तकरीबन eighty four, eighty four divided by two forty two. इसको हम छत्तीस को बयालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका पंद्रह सौ बारह स्क्वायर फीट area निकलता है। लेकिन दोस्तों ये एक अंदाजे के तौर पर तो ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है, थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क आ जाता है क्योंकि हमने सिर्फ एवरेज बेसिस पे इसको निकाला है। इसका असली कैसे निकालना है, मतलब राइट तरीके से जो हमें रकबा है, इसका area है, वो कैसे निकाल सकते हैं, उसके लिए अपना ये फार्मूला है। एक्यूरेट मेथड क्या है, ये पेरीमीटर, पेरीमीटर का मतलब होता है हमने आसपास के सारी जो भुजाएँ हैं उनका टोटल। अब ये इसमें मैंने दूसरे में एक्यूरेट मेथड में मैंने क्या किया है, इस एंगल को, इस मतलब शेप को, इस इमेज को सेंटर में से दो हिस्सों में बांट दिया। इसमें हमने डायगोनल गिरा दिया, यहाँ पर डायगोनल गिरा के ये मतलब हो गया, ये पहले तीस था, ये चालीस था। और यदि पाइथागोरस की थ्योरम काम करे, पाइथागोरस का फार्मूला काम करे, तो इसका मतलब ये होता है A square plus B square is equal to C square, सभी का अंडर रूट। तो ये तीस प्लस चालीस, ये तीस स्क्वायर का नौ सौ हो गया, तीस स्क्वायर प्लस चालीस स्क्वायर is equal to पच्चीस सौ स्क्वायर, पच्चीस सौ को हम अंडर रूट करेंगे तो पचास आ जाएगा। तो इसका मतलब इसका यदि एक भुजा इसकी तीस है, दूसरी चालीस है, तो ऑटोमेटिक जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो ये पचास आ जाएगी। अब हमारे पास इसमें दो ट्राइंगल बन गई हैं, दो ट्राइंगल मैंने एक और दो, ये रेड पेन से लिख दिया इसमें, एक और दो बन गई हैं। और एक और दो में पहले हमने ए बी सी का area निकाल लेना है। ये A B C, A B C का हमने पेरीमीटर निकालना है। ए में ए एक चालीस है, एक तीस है और एक पचास है। ये हमने चालीस प्लस पचास प्लस तीस is equal to one hundred twenty. One hundred twenty को दो से डिवाइड कर देना है, ये साठ आ गया हमारे पास। साठ को हमने इन दोनों का डिफरेंस है जो, ये साठ का डिफरेंस इनके साथ, जैसे साठ का डिफरेंस ये चालीस है, इसका चालीस का डिफरेंस दोनों का बीस बन गया, ये बीस ले लेना है। और उसके बाद ये जो बी और सी का तीस है, इन दोनों का जो डिफरेंस है साठ में से तीस निकालेंगे तीस आ गया। और ये जो बीच में है ये ए और सी का, ये साठ में से पचास निकालोगे दस आ गया। ये तीनों लेके इनको तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है और मल्टीप्लाई करने के बाद ये इसका सारे का अंडर रूट निकाल लेना है। अंडर रूट निकालने के बाद ये हमारे पास तकरीबन तकरीबन ये इतना आता है और ये is equal to छः सौ स्क्वायर फीट। ये इसका मतलब एक नंबर का हमारे पास जो area निकला है 600 स्क्वायर फीट निकल गया। यदि हम वैसे भी इसको देखें, ये एक ट्रायंगल के तौर पर देखें, ये बेस है, ये हाइट है, base into height divided by two, base into height divided by two, ये 600। इसका मतलब ये 600 जो स्क्वायर फीट area हमारा इसका बिल्कुल सही निकल गया, ये बिल्कुल सही निकल गया इसमें, ठीक है जी। अब दूसरी जो हमारे पास ट्रायंगल बची है वो ये बची है ए सी और डी। अब ये ए सी और डी, ए और सी और डी का हमने पेरीमीटर निकालना है। ये बयालीस, चौतालीस और पचास, इन दो, इन सभी को टोटल करो तो 136 आता है। 136 आएगा, 136 को डिवाइडेड बाई दो से कर लो तो 68 आ जाएगा। अब ये फार्मूला यहाँ लग गया, 68 माइनस ये 50 निकालेंगे 18 आ जाएगा, फिर ये बयालीस से निकालेंगे 68 में से 26 आ जाएगा, फिर ये 44 निकालेंगे तो 24 आ जाएगा। इन सभी को हम यदि मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ये अमाउंट आती है, ये फिगर आ गई हमारे पास सात लाख तिरसठ हज़ार सात सौ छिहत्तर स्क्वायर फीट। अब सात लाख छिहत्तर हज़ार, ये सात लाख तिरसठ हज़ार, तिरसठ हज़ार सात सौ छिहत्तर स्क्वायर फीट आई। इसको हमने सभी को अंडर रूट करना है, इसको, इसका सभी का वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल निकालने के लिए हमें इसको करना पड़ेगा। तो इसका जो टोटल हमारे पास आता है आठ सौ चौहत्तर स्क्वायर फीट आता है। इसका मतलब ये दो नंबर पे आ गया आठ सौ चौहत्तर स्क्वायर फीट। अब दोस्तों ये देखने वाली बात ये है, हमने अंदाजे से निकाला था तो हमारे पास 1512 स्क्वायर फीट आया और हमने एग्जैक्ट निकाला है तो हमारे पास आया चौदह सौ चौहत्तर स्क्वायर फीट। चौदह सौ चौहत्तर स्क्वायर फीट का मतलब ये हो गया कि हमें तकरीबन तकरीबन ये 38 स्क्वायर फुट का हमें फ़र्क इसमें सामने आ गया। हमारे अट्ठतीस स्क्वायर फीट का मतलब है चार गज से भी ज़्यादा।
यदि तो गांव की ज़मीन है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हज़ार दो हज़ार रुपये गज की है। यदि शहर में हो, जीरकपुर जैसे हमारे बड़े शहरों में हो, मोहाली वैसे जैसे में हो, जयपुर में हो, कहीं और बहुत महंगे शहरों में हो जहाँ पाँच लाख रुपए गज का रेट है, तो यदि वहाँ पर ये कैलकुलेशन गलत हो जाएगी तो ये चार गज ही तकरीबन तकरीबन बीस लाख रुपए तक का भी आपका नुकसान कर सकती हैं। ये मेरे दिमाग में इसलिए आ रहा था कि हमने कोई दो साल पहले यहीं जीरकपुर में कोई प्रॉपर्टी बेची थी और उसका एरिया कैलकुलेशन करने में एक सौ साठ गज का मौके के हिसाब और कागज़ों के हिसाब से फ़र्क आया था। और एक सौ साठ गज को यदि हम साठ हज़ार रुपये गज के हिसाब से मल्टीप्लाई करें तो छियानवे लाख रुपया, छियानवे लाख रुपया का फ़र्क पड़ रहा था। तो मैंने ये फिर मेरे दिमाग में था कि ये ऐसी एक जो आपको कैलकुलेशन करके बताऊं ताकि आपके साथ ऐसी कोई भी घटना ना हो जिसके साथ आपका कहीं एरिया कैलकुलेट हो जाए और कम हो जाए। यदि कम हो गया तो आपको पैसे कम मिलेंगे, यदि आपको ज़्यादा के पैसे देने पड़ेंगे तो ज़्यादा के। मैं कहता हूँ एक्यूरेट किया जाए। जब हम रियल एस्टेट का काम कर रहे हैं और सीख के काम कर रहे हैं तो फिर एक्यूरेट क्यों किया जाए। तो ये एक्यूरेट निकालने का फार्मूला यही है। पेरीमीटर को जो है इनका पेरीमीटर निकालने के बाद उसको डिवाइडेड बाई टू करके, ये देखो जैसे मैंने करके दिखाया है, और फिर ये जो सभी का डिफरेंस है अलग अलग, इनको मल्टीप्लाई कर देना है। मल्टीप्लाई करके ये तीन लाख साठ हज़ार आ गया था हमारे पास, और इसको यदि हम अंडर रूट करें तो छः सौ स्क्वायर फीट आता है। तो एक का छः सौ आ गया, एक का आठ सौ चौहत्तर आ गया, चौदह सौ चौहत्तर स्क्वायर फीट आ गया। सो दोस्तों इस तरीके से हम कर सकते हैं इसका। हालांकि और एक फार्मूला और भी है, यदि हम इसमें परपेंडिकुलर गिरा दें, ये ऐसे परपेंडिकुलर गिरा के भी हम निकाल सकते हैं, ये परपेंडिकुलर और ये ये परपेंडिकुलर निकाल के, ये मतलब 90 डिग्री में करेंगे तो भी आ जाएगा। तो ये मैं मैंने निकाल के देखा था, आप भी निकाल लेना। ये परपेंडिकुलर इसका जो 35 आया है और इसका 24 आया है। यदि हम इसको अब निकाल लें, ये 24 है और ये 30 है, 24 को ये मतलब ये 50 है, ये ये बेस इसका 50, दोनों का बेस 50 हो गया। 50 को 24 से मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइडेड बाई टू करोगे तो भी 600 आ जाएगा। और इसको यदि ये 50 है, 50 को हम 50 को करेंगे 35 से मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई टू, ये तकरीबन आठ सौ पचहत्तर स्क्वायर फीट आता है। तो इसका मतलब ये लगभग ये बिल्कुल एक्यूरेसी के बिल्कुल नज़दीक है। और दोस्तों इस तरीके की गलती ना हो इसलिए ये आज का वीडियो था। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो जिस दोस्तों को ये वीडियो पसंद आया है और अपने दोस्तों के साथ ये नॉलेज को शेयर करना चाहते हो तो आप वीडियो उनके साथ शेयर कर दो, लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो, क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस आती रहती हैं, आपके पास से मिस ना हो जाए, इसलिए आपको नोटिफिकेशन वाला बटन दबाना बहुत ज़रूरी है। आपको नए टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए तो आप उसमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। आपका कोई सवाल हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। एप्रिसिएशन, हम मेरे को अप्रिशिएट करना है तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। कोई मेरे से मेरी गलती है कोई उसको ठीक कराना तो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। मैं सारे के सारे कमेंट पढ़ता हूँ और जितने ज़रूरी होते हैं उनका सभी का जवाब भी देता हूँ। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप अच्छे तरीके से सीख के अपने अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ाएंगे और कॉन्फिडेंस बढ़ने के साथ आपके साथ कोई भी धोखा नहीं कर सकता। आप अपना ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें और ऐसे वीडियो देखते रहें, एजुकेशन के वीडियो देखते रहें। जितने भी आप एजुकेशन के वीडियो देखेंगे उतनी आपकी बत्ती, दिमाग की बत्ती जगती रहेगी। और यदि आपकी दिमाग की बत्ती जगती रही, मेरे दिमाग की बत्ती जगती रही, तो हम अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ आगे ले जा सकते हैं, अपने देश को तरक्की करवा सकते हैं। सो दोस्तों मिलता हूं जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखो, पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। Thank you very much.